नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि पिछली कुछ वीडियोस से मैं आपको बता रहा हूं कुंडली कैसे देखते वक्त या कुंडली देखते वक्त क्या-क्या चीज देखें, वो चीज मैंने आपको बताई है। उसके कई सारे पार्ट हो चुके हैं, अगर आपने ना देखे हों तो उन पार्ट्स को जरूर देख लीजिए। उन पार्ट्स को देखने से आपको पूरा आइडिया हो जाएगा कि कुंडली देखते वक्त क्या-क्या चीजें देखनी चाहिए, जिससे प्रेडिक्शन करने में बहुत आसानी हो। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था आपको कि यदि आपके सामने क्वेश्चन आता है कि आज मुझे गवर्नमेंट ऑफिस से काम है या भाई से जायदाद के विषय में बात करनी है तो बताएं कब जाऊं, ये आपका क्वेश्चन आपके सामने आता है। तो इस क्वेश्चन के लिए आपने कैसे आंसर करना है ये मैंने आपको बताया कि मुझे अगर गवर्नमेंट ऑफिस से काम है, कोई पेमेंट अटकी हुई है या कोई ऐसी चीज है और भाई से जायदाद के विषय में बात करनी है तो कब जाऊं ताकि काम बन जाए, उसके लिए मैंने आपको बताया था कैसे इसको देखना। आज क्वेश्चन हम करेंगे कि अगर कोई मान लिया जातक आपके पास आता है कुंडली दिखाने और वो आपसे पूछता है कि साहब पीडब्ल्यूडी में बिल पास कराने जाना है, पीडब्ल्यूडी में लोग काम करते हैं, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, वहां पे अपना कोई उन्होंने काम किया, कॉन्ट्रैक्ट पे कोई काम किया, अब उसका बिल पास कराने जाना, या कोर्ट में हियरिंग है, आज होगी या नहीं होगी हियरिंग। कई बार क्या होता है कोर्ट में हियरिंग होती है लेकिन नंबर आते आते मालूम चलता है कि दूसरी डेट मिल जाती है, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट विषय है। तो अगर आपको कोर्ट की हियरिंग की डेट मिली है आज की या कल की या परसों की, तो वो क्या होगी या नहीं होगी हियरिंग या और कोई डेट मिल जाएगी, उसके बारे में भी आप astrology के थ्रू बहुत आसानी से जान सकते हैं। कैसे, वही मैं आपको बताता हूं। अगर सपोज करो किसी ने कहा कि मुझे पीडब्ल्यूडी में बिल पास कराने जाना है, तो कैसे चला जाऊं, क्या बिल पास मेरा हो जाएगा या नहीं हो, तो इसके लिए कैसे देखेंगे हम। देखिए किस लिए जाना है हम, हम लोगों को जाना है धन के लिए, हमारा पैसा फंसा हुआ। तो दाता ग्रह कौन है, धन को कौन देता है, धन का कारक, धन किसका कारक है, कौन से ग्रह का कारक, धन गुरु का कारक। तो दाता ग्रह गुरु, यानी हमें गुरु से बात करनी पड़ेगी कि हे गुरु देव हमें धन दो, क्योंकि धन गुरु का कारक है। तो इसलिए चूंकि हमें धन लेने जाना है, पीडब्ल्यूडी में हमारा बिल फंसा हुआ है या पेमेंट रुकी हुई है, हमें पेमेंट के लिए जाना है, तो धन के लिए जाना है, तो दाता ग्रह गुरु हो गया। तो पहले आप दाता ग्रह लिख लीजिए कि दाता ग्रह आपका गुरु। उसके बाद आइए काम किसने करना है आपका, धन देना किसने है, आप गवर्नमेंट ने, पीडब्ल्यूडी ने धन देना है हमें, क्योंकि पीडब्ल्यूडी के पास हम लोग गए हैं हमारा धन पेमेंट लेने के लिए, तो धन लेना है हमें, तो धन का तो धन तो गुरु के हिस्से में आ गया, गुरु के अंडर में आता है। अब गवर्नमेंट किसके अंडर में आती है, गवर्नमेंट सूर्य के अंडर में आती है। तो दो ग्रह हमारे पास आ गए, गुरु और सूर्य। तो गुरु हमारा हो गया दाता ग्रह जो धन देने वाला है, सूर्य होगा हमारा कर्ता ग्रह जो काम करने वाला, पीडब्ल्यूडी या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जो भी है वो सूर्य हो गया, वो कर्ता ग्रह। अब हमें क्या करना होगा कि दाता ग्रह को हम लोग मूल में रखेंगे। मूल में रखेंगे मीन्स दाता ग्रह को हम मानेंगे फिक्स। जन्म कुंडली में किस भाव में दाता ग्रह किस राशि में बैठा है उस भाव को फिक्स मान मान लिया जन्म कुंडली में वो आपके छह नंबर राशि में बैठा हुआ। अब आप ये देखेंगे कि जन्मकालीन गुरु से सूर्य का गोचर क्या है। अगर सूर्य जन्मकालीन गुरु से सपोज कीजिए सात नंबर राशि में गोचर कर रहा है तो दूसरा गोचर है, आठ नंबर राशि में गोचर कर रहा है तो तीसरा गोचर है, नौ नंबर राशि में गोचर कर रहा है तो चौथा गोचर। तो आपको देखना पड़ेगा कि आपका गुरु पत्रिका में किस राशि में है और जन्मकालीन गुरु से आज का सूर्य, क्योंकि सूर्य गवर्नमेंट गवर्नमेंट है, आज का सूर्य किस राशि में गोचर कर रहा है। तो अगर आप वो देखेंगे भाई सूर्य इस राशि में गोचर कर रहा है तो कौन से भाव में गोचर कर रहा है। अगर जन्मकालीन गुरु छह नंबर राशि में है और गुरु सात नंबर राशि में गोचर कर रहा है तो जन्मकालीन गुरु से दूसरे भाव में गोचर कर रहा है। आप सिद्धांत ये लगा के चलिए इसके अंदर। और गुरु का फिर अष्टक वर्ग चेक कीजिए। अष्टक वर्ग देखिए, माना पांच छह नौ ग्यारह भाव में सूर्य का गोचर है जन्मकालीन गुरु से। अगर जन्मकालीन गुरु से पांचवें छठे नवे ग्यारहवें भाव में सूर्य का गोचर है तो आपका काम है, ये ध्यान रखिए, सिंपल। अब ये पांच छह नौ ग्यारह भाव आए कहाँ से? ये भाव अष्टक वर्ग से आए। आप देखेंगे सूर्य का अष्टक वर्ग और गुरु का अष्टक वर्ग तो आपको वहां इसका आंसर मिल। आपको नहीं देखना है तो आप इसको याद कर लीजिए कि पीडब्ल्यूडी में बिल पास कराने जाना है, मेरा काम बनेगा या नहीं बनेगा, इसको देखने के लिए देखिए गुरु आपका कहाँ है जन्मकालीन कुंडली में। और देखिए कि सूर्य का गोचर गुरु के सापेक्ष पांचवें छठे नवे या ग्यारहवें भाव में है या नहीं। अगर पांच छह नौ ग्यारह भाव में सूर्य का गोचर जन्मकालीन गुरु से है तो आपका काम बन जाएगा, अदरवाइज नहीं बन। इसी प्रकार से अगर किसी ने पूछा है कोर्ट में हियरिंग होगी क्या, आप कोर्ट में हियरिंग होगा, कोर्ट में हियरिंग होगी क्या, तो हियरिंग या कोर्ट के केस का दाता ग्रह कौन है? दाता ग्रह बुध है या शनि है। बुध क्यों? बुध कालपुरुषी कुंडली में छठे भाव का स्वामी होता है, कोर्ट केस वगैरह छठे भाव से देखते हैं, इसलिए बुध जो है कोर्ट का, कोर्ट की हियरिंग का इनका दाता ग्रह है। शनि क्यों? क्योंकि शनि को भी कारक बोलते हैं छठे भाव का, मंगल और शनि दोनों छठे भाव के कारक आते हैं, इसलिए शनि को भी कोर्ट केस और हियरिंग के लिए लिया जा सकता है। कर्ता ग्रह कौन है, यानी हियरिंग लेने वाला कौन है, करने वाला कौन है? वो तो जज है, गवर्नमेंट है, यानी सूर्य है। तो कर्ता ग्रह सूर्य हुआ, दाता ग्रह बुध शनि। तो आपको यही देखना पड़ेगा कि सूर्य का गोचर बुध और शनि से किन किन भावों में है। अगर अष्टक वर्ग में जो दिए हुए हैं गोचर उनके हिसाब से ठीक बैठता है तो आपकी हियरिंग हो जाएगी, नहीं तो नहीं हो। ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आपको ये नहीं मिल रहे हैं तो आप अष्टक वर्ग में जाइए, फल दीपिका में। फल दीपिका में जाने के बाद आपको पूरा ज्ञान हो जाएगा कि जन्मकालीन बुध से या जन्मकालीन शनि से सूर्य का गोचर कहाँ कहाँ अच्छा होता है। तो उसके लिए बुध का अष्टक वर्ग देखिए और शनि का अष्टक, उससे आपको मालूम पड़ जाएगा कि जन्मकालीन बुध से या जन्मकालीन शनि से सूर्य का गोचर कहाँ कहाँ अच्छा होता है। अगर जिन भाव में सूर्य गोचर अच्छा होता है उसी भाव में वो गोचर कर रहा है तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे और आपकी कोर्ट में हियरिंग हो जाए। आशा करता हूं आपको ये समझ में आया होगा क्वेश्चन। इसके आगे मैं दूसरा क्वेश्चन आपको बताऊंगा इंपॉर्टेंट। तो दाता ग्रह कर्ता ग्रह वाले जो भी सिस्टम है वो भी ध्यान देना। कोई जब भी कोई क्वेश्चन पूछे तो उसमें दो चीज जरूर होती है, एक दाता ग्रह एक कर्ता ग्रह। अब आपको देखना है दाता ग्रह को आपको फिक्स कर देना है और कर्ता ग्रह का गोचर आपने देखना, बस इतना ही आपने करना है। कर्ता ग्रह गोचर आप देखेंगे दाता ग्रह के सापेक्ष एक कर्ता ग्रह गोचर में कहा, दाता ग्रह गुरु है तो गुरु के सापेक्ष देखेंगे कि सूर्य गोचर क्या है, दाता ग्रह बुध है तो बुध के सापेक्ष देखेंगे कि सूर्य का गोचर क्या है, शनि है तो शनि के सापेक्ष देखेंगे सूर्य गोचर क्या है।
सूर्य क्यों? क्योंकि सूर्य गवर्नमेंट है, इसलिए आपको तो आपको दाता ग्रह और कर्ता ग्रह दो चीज का बहुत आइडिया होना जरूरी है, उसका आप तो आशा करता हूं आपको ये समझ आया होगा। वीडियो समझ आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग नवंबर के महीने में एडवांस astrology का प्रोग्राम स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद, जय।